नमस्कार, मैं अमित बैनर्जी और इस समय मैं पूना में हूँ। और ये आप जो देख रहे हैं ना, आप लोग घबरा जाएंगे कि ये कोई मानव बम तो नहीं है। तो क्या है एग्जैक्टली? देखिए, तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा अवेयर करना चाहता था कि एग्जैक्टली बहुत लोगों को तो मालूम होगा, लेकिन कुछ लोगों को शायद नहीं मालूम होगा। जैसे आज मैं जब यहाँ के पास के पार्क में गया था, जब मैंने उनको दिखाया, बोले बाप रे बाप, क्या बाप रे, बम लगा रखा है। हमने कहा नहीं, बम नहीं है, ये हॉल्टर मॉनिटर है। अब हॉल्टर मॉनिटर क्या होता है, इस विषय में आप लोग जितने लोग इससे गुजर चुके होंगे शायद उनको मालूम होगा। हॉल्टर मॉनिटर एक तरह का जो चीज़ होता है, is related to cardiac problem, heart diseases अन्य तमाम तरह के होती हैं। और मेरे जो ये मेरा लगा हुआ है, जो इसके लिए मैं आप लोगों को ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस चीज़ से कोई डरिए नहीं, इसको पैनिक मत होइए, हवाई हवा नहीं बनाइए इसको। एक ऐसा डिवाइस है जैसे कान में आप हियरिंग एड लगाते हैं, चश्मा पहनते हैं, डेंचर लगाते हैं, उसी तरह से ये भी एक डिवाइस है जो आपको आपके चीज़ को जानने के लिए जाना जाता है। अब देखिए, मेरा PACE MAKER यहाँ लगा हुआ है और ये डिवाइस इसीलिए लगा हुआ है कि मुझे इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस जो PACE MAKER के द्वारा मिलता है, मिलता रहे। मेरा PACE MAKER लगा था 2010 में और आज है 2022, यानी कि 12 साल हो गए। और जब मेरा PACE MAKER के प्रोग्रामिंग बैटरी के बारे में जाना गया, जैसे कार की बैटरी होती है, टॉर्च की बैटरी होती है, उस बैटरी समाप्त हो चुकी है, उसका कोई लाइफ नहीं है। बेसिकली अगर आप गूगल में जाएंगे, गूगल बाबा भी कहेगा 93 मंथ्स का होता है, लेकिन कोई कोई PACE MAKER 8 साल का होता है, कोई 15 साल का होता है। मुझे जो PACE MAKER इम्प्लांटेशन PPI किया गया था डुअल चैम्बर अपोलो हॉस्पिटल में, वो 2010 में मई में किया गया था। और इसका एक जो है देवी शेट्टी के हॉस्पिटल में किया गया था, उससे जाना गया कि 4.5 साल और बचा है PACE MAKER का, लेकिन वो भी गुजर गया। अब सिर्फ एक महीने की लॉन्जेविटी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं एक महीने में मर जाऊंगा। एक महीने में मेरा PACE MAKER इम्प्लांट होगा। PACE MAKER इम्प्लांटेशन में क्या होता है, PACE MAKER जो एक डिवाइस होता है, और पेस, PACE MAKER एक ऐसा डिवाइस होता है जैसा हमने बताया कि आपके इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस देती हैं बॉडी को। जैसे यूपीएस काम करता है जब बिजली चली जाती है, इन्वर्टर काम करता है, जनरेटर काम करता है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आदमी को बचाने के लिए।
तो ये तो ज़्यादा कार्डियोलॉजिस्ट बताएंगे, मैं तो कार्डियोलॉजिस्ट नहीं हूँ, मैं नॉन मेडिकल हूँ। तो जो चीज़ मैं बता सकता हूँ वो इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि PACE MAKER एक ज़रूरी चीज़ होता है बॉडी के लिए। जब डॉक्टर रिकमेंड करता है तो कोई चीज़ समझ के करता है। जिसका इंश्योरेंस है वो अपने मेडिकल इंश्योरेंस के द्वारा कर सकते हैं, जिसका नहीं है तो आप इंश्योरेंस कराइए। आप लोग कभी भी आपको आवश्यकता पड़ सकती है, इसलिए आपको अवेयर कर रहा हूँ। और PACE MAKER जो है इम्पोर्टेंट पार्ट, ये जो मेरा डिवाइस लगाया गया था 2010 में, उस वक्त उसका पैकेज था तीन लाख साढ़े तीन लाख रुपए। लेकिन PACE MAKER की कंपोनेंट में होता है एक इंश्योरेंस का कंपोनेंट भी जुड़ा होता है। जैसे आज मेरा PACE MAKER जो इम्प्लांट होगा, PACE MAKER का कोई चार्जेस नहीं होगा। PACE MAKER की माचिस की टिबिया की तरह होती है जो आपके शरीर में लगाया जाता है। तो ये निकल जाएगा डिवाइस मेट्रॉनिक्स का, और उसकी जगह पे दूसरा डिवाइस लगेगा PACE MAKER with full battery, उसकी वारंटी होगी और साथ साथ में सिर्फ इम्प्लांट यानी ऑपरेशनल चार्जेस उसमें दिए जाएंगे, चाहे वो अट्ठारह हज़ार हो या बीस हज़ार हो, वो आप जहाँ पे हैं, चाहे आप इलाहाबाद में हो, चाहे लखनऊ में हो, चाहे कानपुर में हो, चाहे कहीं भी हो। लेकिन सुझाव ये है कि आप बेहतर हॉस्पिटल में जाएं जहाँ पे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हो, जहाँ पे प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एन ए बी एच मान्यता हो। मेरा सुझाव यही होगा, बाकी आप लोग खुद जागरूक हैं। तो मैं इस छोटे से वीडियो के द्वारा आप लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि PACE MAKER आपके लिए ज़रूरी तब होगा जब कार्डियोलॉजिस्ट बताएगा, और टेम्परी PACE MAKER भी होता है जो अलग से बाहर शरीर में लगता है, वो भी एक तरह का टेम्परी PACE MAKER होता है बाहर। लेकिन ये डिवाइस जो परमानेंट PACE MAKER है शरीर के अंदर लगता है, ऑपरेशन के द्वारा लगता है। वो एक बहुत बड़ा ऑपरेशन नहीं है, दो दिन मात्र का ऑपरेशन है। अगर आज की तारीख में नौ तारीख होगा या जो भी दस तारीख होगा, अगर मैं हॉस्पिटल में जाऊंगा तो ग्यारह तारीख बारह तारीख को मेरी छुट्टी हो जाएगी। सिंपल चीज़ है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो मैं इसके द्वारा जो भी भेज रहा हूँ आप लोग अपने कमेंट बॉक्स में डालिए, और जो आप कहना चाहते हैं जिनका PACE MAKER लगा हुआ है उनको क्या एक्सपीरियंस हुआ वो भी बताइए। मेरे एक्सपीरियंस कुछ अलग तरह के हैं। मुझे तो PACE MAKER लगाने के बाद भी सिंकोपी अटैक्स हुए हैं, कब सिंकोपी अटैक्स हुए हैं, बेहोशी हुई है। सब अलग-अलग पेशेंट का अलग-अलग अपना पैरामीटर्स होता है, अप्रोच होता है। वो तो खैर डॉक्टर ही बताएगा क्यों आपको सिंकोपी अटैक्स होते हैं। तो thank you very much for watching this YouTube and please subscribe हमारा जो यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करिए। और कोई अन्य विषय पे अगर आप लोग कुछ जानकारी हासिल करना चाहते हो तो ज़रूर हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, जिसमें हम आपको उस विषय पे कोशिश करेंगे आप तक ये सूचना देते रहेंगे। Thank you, धन्यवाद, नमस्कार। मैं Amit Banerjee पूना से।